नमस्कार, मैं प्रमिल चतुर्वेदी इलाहाबाद से बात कर रहा हूँ। और आप कैसे हैं? प्रथमतः आप समस्त मित्रों को शुभ संध्या। आज मैं आपका ध्यान एक छोटे से योग, दुर्योग के रूप में काल सर्प योग के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ। इस भारतवर्ष में बहुत सारे हमारे अग्रज एस्ट्रोलॉजर हैं जो काल सर्प दोष को नहीं मानते। उनका कहना है कि शास्त्र में इस योग का उल्लेख नहीं है। काल सर्प दोष जिसकी निर्मित राहु और केतु से समाहित जब पूरे ग्रह की पोजीशन होती है तो काल सर्प दोष बनता है। आप जानते हैं राहु एवं केतु हमेशा वक्री पर रहते हैं, वक्री पोजीशन में रहते हैं, वक्र स्थिति में रहते हैं और परस्पर सातवें भाव में रहते हैं। काल सर्प दोष जो बारह प्रकार का होता है, इसकी एक बृहत अवधारणा है। पितर दोष के रूप में माना गया है, ब्रह्म दोष, पिशाच दोष, पारिवारिक बाधा का समुच्चय, जिस जो इस काल सर्प दोष की ही then है। काल सर्प दोष अर्थात जब किसी व्यक्ति विशेष के जन्म चक्र में, जन्म कुंडली में राहु और केतु से समाहित जब पूरे ग्रह की पोजीशन होती है तो यह दोष बनता है। पारिवारिक विकास का अवरोधपूर्ण पोजीशन में आना, परिवार का विकास का रुक जाना, स्वास्थ्य बाधा का योग का आना, साथ में पारिवारिक बैकग्राउंड में आकस्मिक निधन का योग का होना, डेवलपमेंट के क्राइटेरिया के तहत उसकी वृत्ति रोजगार परक व्यवस्था को छिन्न-भिन्न करना, मानसिक असंतुलन का योग, कुछ ऐसे स्वास्थ्य बाधा के संदर्भ में दोष का आना जो अस-, जैसे असाध्य रोग, कुछ ऐसी समस्या जिसका समाधान इस समाज में नहीं, उस परिवार के सापेक्ष नहीं, अर्थात असाध्य रोग का योग का होना। काल सर्प दोष का तात्पर्य यही है कि यह एक ऐसा दोष है जो पितर दोष के रूप में माना गया है। जब किसी के लग्न चार्ट में काल सर्प दोष की निर्मित बनती है तो उसके उपचार के स्वरूप उसमें कोई भी तनिक भी अपना दिमाग नहीं लगाना चाहिए। उसके उपचार के स्वरूप नासिक त्र्यंबकेश्वर, जो द्वादश ज्योतिर्लिंग में दसम स्थान, जिसे स्वयंभू ज्योतिर्लिंग की मान्यता प्राप्त है, किसी माह के अमावस्या में काल सर्प दोष की पूजा नासिक त्र्यंबकेश्वर में करा लेनी चाहिए।
इस, इसकी, इस दोष की शांति के संदर्भ में आप रुद्राभिषेक भी करा सकते हैं। अपने शरीर के भार के सब मात्रा में हरी घास गौ को खिलाएँ, खासकर सात कृष्ण पंचमी के नियत दिन में सात बार आप अपने शरीर के भार के सब मात्रा में तुलादान करें हरी घास के माध्यम से और गौ को खिलाएँ। प्रत्येक वर्ष की नाग पंचमी में रुद्राभिषेक कराएँ। राहु और केतु से समाहित जब सातों ग्रहों की पोजीशन बनती है तो काल सर्प दोष का योग बनता है। काल सर्प दोष एक ऐसा योग है जो पितर दोष के रूप में माना गया है, अर्थात हमारे पूर्वजों के सापेक्ष उनके कार्य के माध्यम से कुछ ऐसी अनहोनी घटित घटना घट जाती है जिसके तहत आगामी पीढ़ी, आगामी पीढ़ी जो है वह परेशान होती है। पितर दोष या काल सर्प दोष के उपचार स्वरूप गया में पिंडदान का जो तरीका है वह पितरपक्ष के नियत दिन में भी करनी चाहिए। अर्थात ज्योतिष विश्लेषण की प्रविधि के तहत एक ऐसा दुर्योग जो काल सर्प योग माना गया है, इस योग के उपचार स्वरूप आपको अलर्ट रहना चाहिए, न कि यह उचित है, प्रासंगिक है, या योग वास्तविक रूप से होता है या नहीं होता है, इस पचड़े में नहीं पड़ना चाहिए। काल सर्प दोष को आप पहचान भी सकते हैं। अपने नियत दिन, अपने पारिवारिक बैकग्राउंड के तहत इस योग का लक्षण होता है।